नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हमारे पशुओं की Udder लेवटी साइज को विकसित करने के बारे में। जब हमारा पशु ज्ञापन होता है तो प्रेग्नेंट पशु को हम अलग अलग तरह के सप्लीमेंट्स, टॉनिक्स खिलाने का प्रयास करते हैं और हम हम वीडियोस में यूट्यूब पर देखते हैं कि कितने बड़े Udder साइज़ की भैंसें दिखाई गई हैं, तो क्यों ना हमारा पशु भी इस टाइप का Udder बनाए। तो यदि आप भी इन वीडियोज़ को देखकर प्रेरित होते हैं और आप भी अपने घर पर एक ऐसा पशुधन तैयार करना चाहते हैं जिसकी Udder और की क्वालिटी, लेवटी का साइज़ जो है वो बिल्कुल टिप टॉप होना चाहिए, बहुत ही अच्छा पशु होना चाहिए। आपका पशु ऐसे Udder लेवटी का साइज़ विकसित करे कि कोई देखे तो कहे कि बहुत अच्छा पशुधन आपके पास है। तो उसके लिए आपको यह वीडियो आज पूरी देखनी पड़ेगी, शुरू से लेकर अंत तक वीडियो को ज़रूर देखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें ताकि सभी किसान पशुपालक भाइयों को इस जानकारी का फ़ायदा हो सके। हरियाणा प्रदेश में हजारों सालों से इस फार्मूले का प्रयोग किया गया है। ब्रीडिंग से पहले भी हरियाणा में 18-19 किलो दूध की भैंसें पाई गई थी और ये जो भैंसें थी ये सभी भैंसें केवल इसी फार्मूले के ऊपर आधारित थी। सभी पशुओं को जब वह ज्ञापन होती थी तो यही फार्मूला खिलाया जाता था। तो यह फार्मूला कब खिलाना है? यदि आपकी गाय नौवें महीने में प्रेग्नेंट है और यदि आपकी भैंस दसवें महीने में, यानी कि आप समझ सकते हैं कि बिल्कुल लास्ट मंथ जब आपके पशु का आ गया है प्रेगनेंसी का, बिल्कुल जब लोहा गर्म है तो उस समय पर हथौड़ा मारना है। जब लोहा गर्म होता है तो हथौड़ा मारते ही तुरंत जो है लोहा अपना शेप ले लेता है। ठीक इसी तरीके से जब हमारा पशु बिल्कुल प्रेगनेंसी के लास्ट स्टेज में आ गया है, नाइन्थ मंथ काओ के लिए और टेंथ मंथ जो है बफलो के लिए, तो उस समय पर आपको है यह फार्मूला प्रयोग करना है। आपके पशु का Udder उस लोहे की ही तरह बिल्कुल अच्छी तरीके से शेप लेता चला जाएगा यदि आप इस फार्मूले का निरंतर लगातार प्रयोग करेंगे। तो आपको करना क्या है, यह आप तस्वीरों में देख सकते हैं, इसको सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल बोलते हैं। और आपने एक वर्ड सुना होगा केक, केक का मतलब होता है हलवा। आप प्रतिदिन मस्टर्ड ऑयल का केक बनाकर यानी कि हलवा बनाकर खिलाना है अपने पशुओं को। तो किस तरीके से हलवा बनाना है इसके लिए आप YouTube पर रेसिपी सर्च कर सकते हैं। यदि आप YouTube पर लिखेंगे कि हलवा कैसे बनाया जाता है तो आपको अलग-अलग रेसिपीज़ वहां से देखने को मिलेंगी। आप कोई भी एक रेसिपी उठा लेना और उसमें केवल दो एक काम आपको करना है, घी की जगह पर आपको केवल सरसों का तेल जो है एक्सचेंज कर देना है। आ, यदि आप वीडियोस में देखेंगे तो उसमें बताया जाएगा कि पहले हमको घी गरम करना है, तो आपको घी की जगह पर केवल तेल गरम करना है, बाकी रेसिपी सेम टू सेम रहेगी। किसी तरह के काजू बादाम जो होते हैं, ड्राई फ्रूट्स जो होते हैं, वो पशु के हलवे में नहीं डाले जाते हैं, तो ऐसी गलती आप ना करें।
आप केवल सिंपल सरसों के तेल का हलवा पशु को बनाकर खिलाएँ और यदि हो सके और आपका पशु गुड़ का हलवा खा लेता है तो आपको लास्ट में मीठे के तौर पर चीनी की बजाय उसमें गुड़ शामिल कर देना है। यदि आप ऐसा करेंगे तो 101 प्रतिशत जो है आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आपका पशु बिल्कुल टिप टॉप क्वालिटी का बहुत ही अच्छा Udder बनाएगा। जितना उसकी पॉसिबिलिटी है, जितनी उसकी अंदर क्षमता है, जितनी उसकी कैपेसिटी है, वह उतना ज़्यादा बड़ा और उतना ज़्यादा सुंदर Udder आपको बना करके देगा। तो इसीलिए आप इस फार्मूले का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, क्योंकि यह फार्मूला बहुत ही अच्छा और बहुत ही कामयाब फार्मूला है और बहुत से पशुपालक इसका फ़ायदा उठा चुके हैं और आज देश दुनिया में नाम कमा रहे हैं, अपने पशुओं को जो है दूध के इनाम जितवा रहे हैं। तो आप भी क्यों ना इस फ़ायदे से पीछे हटें, आप भी इस फार्मूले का प्रयोग ज़रूर करें और इसका लाभ ज़रूर उठाएं।